दोस्तों, आज बना रही हूँ मैं दो ब्रेड से पूरे परिवार के लिए नाश्ता और बहुत ही चटपटा क्रिस्पी ये नाश्ता है। नमस्कार, annpurna khana with gana Youtube channel में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो कप आटा लिया है, क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। स्वाद अनुसार मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे भुना हुआ अजवाइन ली है, तो इसको मैंने क्रश करके ऐड कर दिया है। और यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मोइन के लिए मैं यहाँ पे दो चम्मच तेल के डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तेल को ऐड कर दिया है और ये आटे में हम अच्छे तरह मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने आटे में इसको अच्छे तरह मिक्स कर दिया है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। जिस तरह हम रोटी के लिए आटे का डो लगाते हैं, बिल्कुल वैसा ही हमें इस, ये डो तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, जो ये आटा है इसको अच्छे तरह हम मसल मसल के हम आटे का डो तैयार करेंगे ताकि जो आटे का डो है वो सॉफ्ट बने। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने डो तैयार कर दिया है और इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट देते हैं। तो यहाँ पे मैं स्टफिंग तैयार कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये मैंने चार आलू लिए हैं और दो मैंने हरी मिर्च को बारीक कट कट करके मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है और यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स, हरे धनिया का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड किया है और चुटकी भर मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है और आधा चम्मच मैं यहाँ पे भुना हुआ जीरा ले रही हूँ। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आधा चम्मच ले रही हूँ धनिया पाउडर और आधा चम्मच ले रही हूँ मैं गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये मसाले ऐड कर दिए हैं और ये लिया है मैंने एक पेस्ट, ये हरा धनिया और लहसुन और अदरक का पेस्ट है। इससे हमारे जो स्टफिंग है वो बहुत ही गज़ब की बनेगी, चटपटी बिल्कुल और स्वाद बहुत ही गज़ब का। तो यहाँ पे मैं मैशर लिया ले लिया है और फ्रेंड्स, आलू को मैंने अच्छे तरह मैश कर दिया है, पर जो ये मसाले हैं ये इससे अच्छे तरह मिक्स नहीं हो रहे, तो मैशर को मैंने अलग कर दिया है और यहाँ पे जो आलू है मसाले इसको हम अच्छे तरह मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, स्टफिंग मैंने बिल्कुल तैयार कर दी है और स्टफिंग को देते हैं हम थोड़ा सा रेस्ट। और यहाँ पे मैंने दो ब्रेड ले ली है और फ्रेंड्स जो ये ब्रेड है इसको हम तो, तोड़ तोड़ के इसके छोटे छोटे बाइट तोड़ के हम इस मिक्सी के जार के में डाल देंगे और फ्रेंड्स इसका हम एक बूरा बना लेंगे। और फ्रेंड्स इसको आप मिक्सी को बार बार रोक के चलाइए ताकि जो इसका जो बूरा है इस तरह ये बिल्कुल बन के तैयार हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये बूरा बना दिया है और इसके बाद ले लिया है मैंने यहाँ पे थोड़ा गेहूँ का आटा। यहाँ पे चार पाँच चम्मच मैंने गेहूँ का आटा लिया है और इस तरह का मैंने पेस्ट बना लिया है और ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला, इसी तरह का आपको पेस्ट बना के तैयार करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए आटा बिल्कुल हमारा सेट हो गया है और यहाँ पे हम लोई बना लेते हैं। जितनी हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं उतनी हम यहाँ पे लोई लेंगे।
तो फ्रेंड्स, यदि आप इससे थोड़ी बड़ी बनाना चाहें तो बड़ी भी बना सकते हो, पर मैंने जितना मैं रोटी के लिए लेती हूँ उतना ही मैंने यहाँ पे लोई ली है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने ये लोई हाथ में ले ली है और इसको मैं प्लेन कर रही हूँ। जितनी हम छोटी सी पूरी बेलते हैं उतनी ही मैं इसको हाथ के मदद से इसको प्लेन कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने प्लेन कर लिया है और इसमें मैं स्टफिंग भर रही हूँ। जो मैंने आलू की स्टफिंग बनाई थी वो भर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आटा है तो इसमें आसानी से ये स्टफिंग भर जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं फिर से इसको लोई बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस ये लोई बना दी है और इसी तरह फ्रेंड्स आपको ये सारे लोई में स्टफिंग भरनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सब में स्टफिंग भर दी है। और फ्रेंड्स, अब इसके बाद हम जो ये हमने घोल बनाया था इसमें हम ये लोई डाल के इस पे ये आटे का कोट कर देंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए, और अब मैं हाथ के मदद से इसको उठा रही हूँ। और जो मैंने ये मिक्सी में ब्रेड को दरदरा पीसा था, तो यहाँ पे फ्रेंड्स इसमें हम इसका कोट कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो इसी तरह आपको सारे जो ये नाश्ता है इसी तरह कोट करना है ब्रेड से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे पहले ही तेल रख दिया था। तेल हमारा अच्छे तरह गर्म हो गया है और तेल आपका खूब गर्म होना चाहिए, तभी आपका जो नाश्ता है वो बिल्कुल क्रंची नाश्ता बनेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक एक करके मैं ये सारा नाश्ता डाल रही हूँ और मैंने यहाँ पे छः सात पीस बनाए हैं। तो ये अच्छे तरह, ये मेरी कढ़ाई काफ़ी बड़ी है तो एक ही बार में ये सारे आगे हैं। तो फ्रेंड्स, एक तरफ हम इसको पहले गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, उसके बाद हम इसको पलटेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक तरफ ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसको हम दूसरे तरफ पलट देते हैं। फ्रेंड्स, ये आपको ये जो नाश्ता है लग रहा होगा कि ये गोल्डन ब्राउन दोनों तरफ से हो गया है, पर ये मैंने ब्राउन ब्रेड ली है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, इसको अच्छे तरह हम फ्राई कर लेंगे, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम इसको फ्राई करेंगे। और फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी डिलीशियस ये नाश्ता बनके तैयार होता है। और फ्रेंड्स, जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगे तो आप इस नाश्ते को बना सकते हो और आपके जो बच्चे हैं और आपके जो परिवार के सदस्य हैं वो बहुत ही ज़्यादा इस नाश्ते को खाने के बाद खुश होने वाले हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे ये नाश्ता गोल्डन ब्राउन हो गया है और मैं यहाँ पे एक एक करके ये नाश्ता बाहर निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, यदि आप ये जब अपने परिवार के साथ ये डिश शेयर करोगे तो फ्रेंड्स मैं आपको यकीन दिलाती हूँ आपके घर में ये हफ्ते में कम से कम चार पाँच बार यही नाश्ता बनेगा। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, इसमें बिल्कुल भी मैदा वो कुछ नहीं है। और फ्रेंड्स, ये ब्रेड और आटे से ये नाश्ता बना है और आलू से। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही गज़ब का नाश्ता है और आप अपने बच्चों को टिफ़िन में भी ये नाश्ता बना के दे सकते हो। और फ्रेंड्स बच्चे भी जी भर के ये नाश्ता खाने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा बच्चे खुश होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस नाश्ते को आप चटनी के साथ भी खा सकते हो, चाय के साथ भी खा सकते हो, सॉस के साथ भी खा सकते हो। और फ्रेंड्स इसको आप ऐसे ही भी खाओगे तो भी फ्रेंड्स ये नाश्ता बहुत ही गजब का लगता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही सुपर डिलीशियस ये नाश्ता बनके तैयार हुआ है। और फ्रेंड्स आप इसको चाय के साथ खाओगे तो आपको और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो फ्रेंड्स यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। और फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank.